सम्मिधान के संद्र में कुछ इंपॉर्टेंट्स फैक्स जो हैं कि उसे बताना चाहूंगा और यह स्रीज जो है मेरा काफी टाइम ते चलता रहेगा मैं नए नए वीडियो अप्लेट करता रहूंगा अगर आपको अच्छा लगते हैं तो वीडियो जरूर देखें आसा करता हूं कि वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही लाबदायक होगा संविधान के संद्र में मेरी पहली कृपना है कि संविधान जो है वह उन आधार बूत नियमों और कानौनों का संद्र है जिसकी द्वारा किसी भी देश का सासन प्रसासन चला जाता है भारत का संविधान जब भारत सुतन थ्रुबा उसके बाद हमारे देश के काफी विद्वान लोग जैसे पंडित मोतिलाल नहरू पंडित जवाल नहरू दाक्टर भीम राम बेटकर और राजिंत प्रसाब अपने भारत देश का सासन या प्रसासन अच्छ अशुचारू रूप से चलता रहे इसके लिए संविधान बनाने का विचार रख्खा और 1924 में पंडित जवाल नहरू ने यह विचार प्रकट किया कि जो भारत का संविधान है उसके बनाने के लिए एक संविधान सवा होना अन्वाल है तो इन्होंने भारतिय जो थे जो हमारे यहां के अंतलब की जैसे सासन जब समात हुआ अंग्रेजों का तो फिर भी कुछ अंग्रेज रहा गये थे भारत में और भारत के नियम कानून में भी पार्टिसेट कर रहे थे उस समय जो सासन था जब सम्मिधान बनने से पहले तो अंग्रेजों की हाथ में था काकी टैलेंटर थे लेकिन उसमें भारतियों का भी पूरा हग था तो सम्मिधान सभा की मांग के लिए बिल पास किया गया एक नोटी जारी किया गया कि हमें सम्मिधान सभा सगठन करना और अपना सम्मिधान बना जाते हैं लेकिन सन 1946 में मंत्री मंतर मिशन उजणा के अंतरगत अंग्रेजों ने भारतिय सम्मिधान सभा के प्रस्ताव को माल लिया आपको भारतिय सम्मिधान के संदर में सबसे खास बात कर जानका अश्रे होगा कि भारत के सम्मिधान बनाने की पूरी परिगिरिया में मुहम्मद अली जिन्ना और महत्मा गाजी ने पार्टीसिपेट नहीं किया था जबकि मात्मा गादी बहुत थी उच्चकोट के विद्वान थे उस समय सबसे उच्चकोट के विद्वान थे जब भारत का संदर लिए एक नड़ से जब भारत का संदर बनाने के लिए पहली मीटिंग संदर 9 दिसंबर 1946 की गई तो उसमें डांक्टर सच्चिदा नंजर सिंधा अगस्थाई अध्यच्च बनाए लें मतलब कि उसमें मतलब हमें इसा के लिए अध्यच्च नहीं थे मत एक दिन के अध्यच्च रहें और उनकी अध्यच्चा में पहला मीटिंग जो हुआ पुरान मतलब 11 दिसंबर को फिर दूसरे मीटिंग हुई जिसमें डांक्टर राजेंद्प्रसाथ ने सम्मिधान सभा की अध्यच्च्चा की और वह आगे पूरे प्रकिया में सम्मिधान सभा के अध्यच्च बने रहें यानि की डांक्टर राजेंद्प्रसाथ सम्मिधान सभा के अस्थाई अध्यच्च्च रहें और सच्चिदा नंद सिंधा जी मात एक दिन 9 दिसंबर 1946 को जब पहला मीटिंग हुआ सम्मिधान सभा को ले करके तो वह पार्टिसिपेंट की वह अध्यच्च थे और उसमें मुस्लिम लिग कर कोई भी मेंबर पार्टिसिपेट नहीं किया तो फिर अज़िए अज़िए